आज सुप्रीम कोर्ट में तलाक हसन, तलाक एहसन, तलाक बाइन और तलाक किनाया पे सुनवाई है। आपके लिए हो सकता है नया नाम हो, आपने केवल ट्रिपल तलाक सुना होगा या तलाक बिद्दत सुना होगा, जो पाँच साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म कर दिया था। लेकिन उससे मुस्लिम बेटियों की, मुस्लिम बहनों की समस्या ख़त्म नहीं हुई। जब ट्रिपल तलाक ख़त्म हो गया, एक बार में तलाक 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 वाला सिस्टम ख़त्म हो गया, उसके खिलाफ कानून बन गया, तो फिर चार और नए निकाल रास्ते अपना लिए गए। तलाक हसन, तलाक एहसान, तलाक बाइन और तलाक किनाया। ये चारों तलाक भी एक तरफा हैं। इसमें भी कोई ऐसा नहीं है कि पहले आपस में बातचीत करना है फिर सुलह करना है। ये चारों तलाक भी अगर दे दिया तो दे दिया। इस चारों तलाक में अगर दे दिया और तलाक के बाद अगर मान लीजिए गुस्सा शांत हुआ छः महीने बाद या साल भर के बाद, तो वापस फिर से एक साथ नहीं रह सकते, हलाला करना पड़ेगा। हिंदुस्तान में ये चल रहा है। मुस्लिम बेटियां परेशान हैं, मुस्लिम बहनें परेशान हैं। और केवल ऐसा नहीं यूपी में हो रहा है या बिहार में हो रहा है, देश के हर कोने में हो रहा है। हम कहते हैं भारत में संविधान है, सबको समान अधिकार है, जो अधिकार हिंदू बेटी को है वो अधिकार मुस्लिम बेटी को है, लेकिन ये केवल एकेडमिक बात है, ये केवल कागज़ों पे है। सच्चाई ये है कि जो अधिकार हिंदू बेटियों को है वह अधिकार मुस्लिम बेटियों को नहीं है। अगर हिंदू बेटी में तलाक होगा तो पहले तो दोनों पक्षों के रिश्तेदार आपस में बैठेंगे, बातचीत करेंगे, लड़का और लड़की को मनाने की कोशिश करेंगे, भाई रिश्ता मत खराब करो, रिश्ता जारी रखो। बातचीत फेल हो जाएगी, फिर कोर्ट में जाएंगे, कोर्ट में जाके लड़के की तरफ से एप्लीकेशन पड़ेगी, लड़की की तरफ से एप्लीकेशन पड़ेगी, भाई हम तलाक चाहते हैं। इसके बावजूद जज उनको समझाएगा। फिर छः महीने का कूलिंग पीरियड होता है, छः महीने का टाइम भी दिया जाएगा कि भाई अच्छे ठंडे दिमाग से और सोच लो। अगर छः महीने में भी लड़के और लड़की को यह लगा कि हाँ भाई ठीक है, गलती हो गई, तलाक करना ठीक नहीं है, हम आपस में जुड़ना चाहते हैं, तो जज कहेगा ठीक है जाओ आपस में रहो, ना हलाला ना कुछ न कुछ, सीधे जुड़ गए।
एक तरफा कोई सिस्टम नहीं है। लेकिन मुस्लिम बेटियों को आज भी ये जो चार तरीके का तलाक मिल रहा है, तलाक हसन, तलाक हसन, तलाक सुन्नत, तलाक तलाक बाइन, तलाक किनाया, ये कुरियर से भी हो रहा है, स्पीड पोस्ट से भी हो रहा है, रजिस्ट्री के ज़रिए हो रहा है, ईमेल के ज़रिए हो रहा है, व्हाट्सएप के ज़रिए भी हो रहा है। नया तरीका निकाल लिया। पहले कहते थे तलाक तलाक तलाक, अब कहते हैं जा हमने तुम्हें आज़ाद किया, हमने तुम्हें आज़ाद किया, हमने तुम्हें आज़ाद किया। अंतर यह है, वो पहले इंस्टेंट एक ही गो में, मतलब एक साथ कह देते थे, इसमें तीस तीस दिन का अंतर करना है। कोई डॉक्टर है, कोई मीडिया में काम करती है, बेनज़ीर तो मीडिया में काम करती है, चैनल में काम करती है। एक अम्बरीन है डॉक्टर, वो गायनोलॉजिस्ट है गुलबर्गा से। नाजरीन है मुंबई से, बेनज़ीर निसार पटेल है पुणे से। आप ज़रा सोचिए, ये पढ़ी लिखी लड़कियाँ हैं, पढ़ी लिखी हैं, नौकरी करती हैं, उनके साथ इस तरीके का बिहेवियर हो रहा है, तो जो गांव में जिसने कभी, जिसके माता पिता गरीब हैं, छोटा मोटा काम धाम करते हैं, जिसकी लड़की जो छठवीं आठवीं दसवीं पढ़ी हैं, उनके साथ क्या होता होगा, किस तरीके से उनको गुलाम बना के रखा हुआ, किस तरीके से उनके मानसिक उनकी उनका शोषण हो रहा है, किस तरीके से उनका शारीरिक शोषण हो रहा है, किस तरीके से उनको फिजिकली टॉर्चर किया जा रहा है, मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है। इसलिए हमने सुप्रीम कोर्ट में रिक्वेस्ट किया था, पिटीशन एडमिट हो गई है। केंद्र सरकार का जवाब नहीं आया, ये बड़ी दुख की बात है। 2022 में ये पीआईएल पड़ी थी सारी। आठ बहनें हैं, आठ मुस्लिम बहनें हैं जिन्होंने तलाक़ हसन, तलाक़ हसन, तलाक़ बाइन, तलाक़ किनाया को चैलेंज किया हुआ है। उसमें बंगाल से भी एक है, मलका बीबी बंगाल से आई हुई है। इन सबकी याचिकाओं पे 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया था, गृह मंत्रालय को नोटिस जारी किया था, कानून मंत्रालय को नोटिस जारी किया था, महिला एवं बाल विकास विभाग को नोटिस जारी किया था, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन को नोटिस जारी किया था, नेशनल वीमेन कमीशन को नोटिस जारी किया था, नेशनल माइनॉरिटी कमीशन को नोटिस जारी किया था, लेकिन अभी तक किसी का जवाब नहीं आया। जवाब आ जाए तो इसमें फाइनल बहस हो जाए। मैं रिक्वेस्ट करता हूं गवर्नमेंट से, मैं माननीय मोदी जी से रिक्वेस्ट करता हूं, माननीय अमित शाह जी से रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज़ मुस्लिम बहन बेटियों को बराबरी का अधिकार दिलाइए। आप ही दिला सकते हैं इसमें, और कोई सरकार मुस्लिम बहन बेटियों को बराबरी का अधिकार नहीं दिला पाएगी। इन बहन बेटियों को भी वो अधिकार दिलाइए जो हिंदू बेटियों को मिला है। इन बहन बेटियों को आज़ादी दिलाइए जो एक खौफ के साए में रहती हैं कि कब तलाक़ हसन की चिट्ठी आ जाएगी या तलाक़ किनाया की चिट्ठी आ जाएगी। चिट्ठी के ज़रिए हो रहा है इनके साथ। हम आज़ादी का अमृतकाल मना रहे हैं, संविधान को लागू किए हुए पचहत्तर साल हो चुके, आज़ाद हुए पचहत्तर साल हो चुके हैं हमें। तो तेईस नवंबर 1948 को कॉमन सिविल कोड हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आया था, लगभग उसके भी पचहत्तर साल पूरे हो चुके हैं।
लेकिन कॉमन सिविल कोड लागू नहीं हुआ। कॉमन सिविल कोड की ज़रूरत हिंदू बेटियों को नहीं है, उनको तो पहले सब इक्वल राइट मिला हुआ है। विरासत का इक्वल राइट है, सब चीज़ का इक्वल राइट है। जो प्रताड़ित हैं, जो पीड़ित हैं, वो हमारी मुस्लिम बहन बेटियां हैं। एक तो उनको चिट्ठी से, एसएमएस से, व्हाट्सएप पे तलाक मिल रहा है, दूसरा उनको कोई गुजारा भत्ता नहीं मिल रहा है। सबसे बड़ी दिक्कत ये, उनको गुजारा भत्ता का कोई प्रावधान नहीं है। मेहर की रकम मिलती है, मेहर की रकम दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपये, एक लाख रुपए या दो लाख रुपए, बस जो दिया मेहर की रकम तय हुई वही दे दिया, बोले जाओ हो गया तुम्हारा, छुट्टी हो गई। वो छोटे से बच्चे को लेके सड़क पे आ गई, अपने मायके में रहती है माता पिता के यहाँ, तो वहाँ एक अलग सामाजिक दबाव होता है। मान लीजिए घर में भाई भाभी हैं तो एक अलग तरीके का पारिवारिक दबाव होता है। तो हो क्या रहा है कि हमारी मुस्लिम बहन बेटियां इस तरीके के तलाक के बाद वो न घर की हो रही हैं न घाट की हो रही हैं। फिजिकली टॉर्चर हो रही हैं, मेंटली टॉर्चर हो रही हैं, फाइनेंशियली परेशान हो रही हैं, गुजारा भत्ता उनको मिल नहीं रहा है, तो उनकी ज़िंदगी नर्क की ज़िंदगी हो गई है। इस नर्क की ज़िंदगी को निकालने के लिए मैं सरकार से रिक्वेस्ट करता हूँ, या तो वो बिल ले आके तत्काल ये सारे जिस तरीके के सब एक तरफा तलाक है सबको ख़त्म करके कॉमन सिविल कोड लागू करें, नहीं तो सुप्रीम कोर्ट में अपना जवाब दाखिल करें और फिर हम सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे कि इस पर आप फाइनल हियरिंग करिए। 2017 में ट्रिपल तलाक ख़त्म हुआ था, उसी समय अगर बाकी भी तलाक ख़त्म हो गए होते तो शायद अब तक हमारी बेटियों की ज़िंदगी बहुत आसान हो गई होती। लेकिन उस समय सुप्रीम कोर्ट ने केवल एक तलाक, एक तरीका जो ट्रिपल तलाक था उसी को ख़त्म किया, तलाक हसन, तलाक हसन, तलाक बाइन, तलाक किनाया को छोड़ दिया, जिसकी वजह से वो परेशानी ज्यों की त्यों है।